नमस्कार बच्चों, मैं Sangita Bhalerao मैडम कक्षा छठवीं के बच्चों को गणित पढ़ाने वाली हूँ। देखो बच्चों, मैंने आपको बताया है कि गणित आपको आसान जाने के लिए उसकी जो चार क्रिया है वो आना बहुत ज़रूरी है, जैसे कि जोड़ना, घटाना, गुना करना और भाग करना। इसके पहले वाले पीरियड में हम लोगों ने जोड़ करना ये गणित जो है वो हल किए हैं। अभी हम लोग घटाना ये जो क्रिया है वो कैसे की जाती है वो हम लोग रिव्यू पुनरावर्तन के तौर पर देखने वाले हैं। देखो, घटाना की क्रिया करते समय बहुत से बच्चों को लगता है कि ये बहुत आसान है, लेकिन तो भी बहुत से बच्चे जो है उसका जो हासिल है उसको लेते समय बहुत गलतियां करते हैं। इसीलिए पुनरावर्तन के तौर पर हम लोग यहाँ पर दो उदाहरण हल करने वाले हैं। तो देखो, उसमें पहला उदाहरण जो है वो है, देखो, चार लाख तिरानवे हज़ार एक सौ चौबीस ऋण दो लाख चौदह हज़ार आठ सौ सत्रह। देखो, अभी यहाँ पर हम लोगों को ये छः अंक वाली संख्याएं हैं, इनका हमें घटाव करना है। घटाव करते समय हमेशा ये जो हम लोगों ने हासिल लिया जाता है तो उसको अच्छी तरह से लेने का है और बाद में उसको जोड़ने का भी है। अभी यहाँ पर देखो, जैसे हम लोगों ने जोड़ की क्रिया करते समय इकाई स्थान से शुरुआत की थी, वैसे ही घटाव की क्रिया करते समय भी इकाई स्थान से ही शुरुआत करनी है। अभी यहाँ पर देखो, चार इकाई है और सात इकाई है, तो चार इकाई में से सात इकाई तो हम लोग घटा नहीं सकते, क्योंकि घटाने की क्रिया करते समय हमेशा बड़ी संख्या में से छोटी संख्या घटानी होती है। लेकिन यहाँ पर चार में से सात घटा नहीं सकते, इसीलिए हम लोगों को दहाई वाला जो स्थान है उससे क्या हासिल लेना पड़ेगा। अभी देखो, यहाँ पर दहाई वाले स्थान पर दो है, दो से हम लोग एक दहाई, एक दहाई यानी दस, दस हासिल लेंगे और इस दस में ये चार जो है वो जोड़ने के बाद होता है चौदह, तो चौदह में से हम लोग यहाँ पर सात घटाएंगे तो उत्तर आएगा सात। उसके बाद दो दहाई में से एक दहाई यहाँ पर दे दिया तो यहाँ पर रह गया एक, तो फिर एक में से अभी हम लोगों को एक घटाना है तो रहेगा शून्य। उसके बाद है एक, एक में से आठ घटाना है, लेकिन एक में से आठ तो घटा नहीं सकते क्योंकि एक जो है वो छोटा है और आठ जो है वो बड़े हैं। तो इस इसी से इस समय भी हम लोगों को हजार के स्थान पर जो तीन है उससे हम लोगों को फिर से एक दहाई जो है वो यहाँ पर लेना पड़ेगा। तो फिर एक दहाई लेने के बाद यहाँ पर हो जाएंगे दस, दस और ये एक ग्यारह, तो फिर ग्यारह में से हम लोगों को आठ घटाना है तो आएगा तीन। उसके बाद तीन में से हम लोगों ने एक दहाई दे दिया था तो यहाँ पर रह गए दो। अभी दो में से हम लोगों को चार घटाना है, लेकिन दो में से भी हम लोग चार नहीं घटा सकते, तो इसीलिए हम लोगों को नौ से हासिल लेना पड़ेगा। फिर से हम लोग नौ से एक दहाई ले लेंगे तो वहाँ पर दस में दो जोड़ने के बाद होता है बारह, बारह में से हम लोगों को चार जोड़ना है तो रहेगा आठ। तो फिर यहाँ पर नौ दहाई में से एक दहाई दे दिया तो रह गए आठ, तो इसीलिए यहाँ पर आठ में से अगर हम लोगों ने एक घटाया तो उत्तर आता है सात, और चार में से दो घटाने के बाद उत्तर आता है दो। तो इस तरह से हम लोगों ने ये घटाव की क्रिया की है। अभी यहाँ पर उत्तर आ गया दो लाख अठहत्तर हज़ार तीन सौ सात। देखो उत्तर आया है दो लाख अठहत्तर हज़ार तीन सौ सात। अब इसी प्रकार हम लोग और एक गणित जो है उसको हम लोग क्या करेंगे, हल करके देखेंगे। देखो दूसरा गणित है दस लाख ऋण आठ हज़ार नौ सौ सतहत्तर। दस लाख ऋण आठ हज़ार नौ सौ सतहत्तर। अभी यहाँ पर देखो दस लाख ये सात अंक वाली संख्या है और आठ हज़ार नौ सौ सतहत्तर ये चार अंक वाली संख्या है। तो यहाँ पर भी दस मतलब इस इस संख्या में से हम लोगों को घटाना है। अभी यहाँ पर अगर आप लोगों ने थोड़ा सा गौर से देखा तो सभी ज़ीरो आ रहे हैं और इन ज़ीरो में से भी हम लोगों को ये संख्या घटानी है। तो इस तरह कैसे घटाया जाता है वो हम लोग देखने वाले हैं। अभी देखो मैंने जैसे इसके पहले वाले उदाहरण में बताया कि पहले इकाई स्थान से शुरुआत करो। अभी इकाई स्थान पर पहला जो अंक है वो है शून्य। शून्य में से सात घटा सकते हैं कि नहीं? तो फिर ऐसे समय में क्या करना पड़ता है? तो हमें अपना जो बाएँ साइड वाला जो भी स्थान होता है उससे हमें एक दहाई जो है वो हासिल लेना पड़ता है। अभी यहाँ पर बाएँ साइड में तो शून्य है, इसका मतलब उसके पास भी कुछ भी नहीं है। तो फिर क्या करने का है? तो उसके बाएँ बाएँ साइड में जाने का, तो वहाँ पर लेने का, लेकिन उसके साइड पास भी कुछ भी नहीं है। फिर ऐसे करते करते हम लोगों को जिसके पास होगा उसके पास चले जाएँगे। तो ऐसे करते करते हम लोग आए डायरेक्ट एक लाख एक दश दस लाख के, दस लाख के घर पे आ गए। तो यहाँ पर तो एक है, तो इसलिए एक जो है उसने पूरा एक दहाई अगर हम उसके पड़ोस वालों को मैंने दाहिने साइड में जो अंक है उसको दे दिया तो उसके पास बचेंगे सिर्फ शून्य, और फिर यहाँ पर हो जाएँगे दस। फिर से इसको अपने दाहिने साइड वालों को देने का है, अंक को देने का है, तो इसलिए वो भी दे देगा एक दहाई, तो यहाँ पर रहेंगे फिर से नौ। ऐसे करते करते हम लोग इकाई स्थान तक आ जाते हैं। इकाई स्थान तक आने के बाद यहाँ पर दस हो गए अभी, और दस में से सात घटाए तो कितना आएगा तीन। उसके बाद नौ, नौ में से अगर सात घटाए तो आएगा दो। उसके बाद नौ में से नौ घटाए तो आएगा शून्य। उसके बाद नौ में से आठ घटाएँगे तो एक। अभी यहाँ पर नौ, नौ में से यहाँ पर कोई भी नहीं घटाने वाला, इसलिए वहाँ पर जैसा कि वैसा रखेंगे नौ। उसके बाद नौ, नौ इसके भी नीचे कोई भी नहीं अंक, इसलिए उसको भी वैसा ही रखेंगे नौ। तो यहाँ पर उत्तर आ गया नौ लाख इक्यानवे हज़ार तेईस। उत्तर आ गया नौ लाख इक्यानवे हज़ार तेईस। देखो बच्चों, यहाँ पर मैंने आपको शून्य का भी किस तरह से घटाव किया जाता है वो बताया है। समझ लो अगर अपने पास अगर कोई चीज़ नहीं है क्लास में, आपको पेन नहीं है, पेंसिल नहीं है, पट्टी नहीं, समझ लो नहीं है, आप क्या करते हैं, अपने बेंच पार्टनर से मांगते हैं, या फिर उसके पास नहीं होगी तो दूसरे क्लास के जो विद्यार्थी है उनसे मांगते हैं। तो उसी तरह घटाव की क्रिया में भी इस तरह से ही आप लोगों को क्या करने का है, घटाव करते समय अपना जो बाएँ साइड वाला जो अंक रहता है उससे हासिल लेने का है, और हासिल लेने के बाद उसको अच्छी तरह से क्या करने का है, जोड़ने का भी है। तो इस तरह से हम लोग एक घटाव की क्रिया करेंगे तो हमारी गलतियाँ नहीं होगी। धन तो देखो बच्चों, इस तरह से आज हम लोगों ने ये घटाव की क्रिया किस तरह से की जाती है वो हम लोगों ने देखा है। तो अभी आपको इसके बाद गृह कार्य के रूप में आप लोगों को गृह कार्य है कि पांच उदाहरण जो है वो इस तरह से घटाव के आप लोगों को हल करना है। धन्यवाद।